पहला है पीठ प्रक्षाल, दूसर À के चोक्य में जब गुरु जनों की नवहुपचार विधी की जाती है तब पाध प्रक्षालन रहता है गुरुओं के चरण strict प्रक्षालन ज तड़ेत tes ru approach पैर दोये जाते आधा नहीं की जाती पैर प्रक्षालन का आत है पैर दोना कि दोगे तब दूल मिलेगी सिर पर लगाने को और इसलिए दोए जाते हैं चरण वसुननली श्रावकाचार उनिका कई बार ऐसा प्रश्न पूछने लो कोई मुनिराज आये और फिर वो लोग विधी कर रहे हैं उन्होंने पैर दुलाएं उ उसके बाद गंदोदक को सिर पर नहीं लगा है तो बहुत से सादू लोट जाते हैं और फिर शावक लोग आकर के पूछते हैं कि महाराज आप हमारे हां आएं लोट के क्यों चले गए हैं बुले कि इसको लगाया है नहीं तो अब कुछ लोग जो रहते हैं वो जल्दी से अपनी असंतुष्ठी को अस्विकृति को शब्दों में व्यक्त कर डालते हैं कि अरे महाराज ये भी कोई बात हुई कि कहां लिखा है ये एक वाक्य तक्या कलाम बन गया कही लोग कहां लिखा है तो पहले शर्त यह है कि जहां लिखा हैं वोगर बता देंगे तो मानोगे अब शपतलो कि मानोगों तु बताते हैं अब और पहले ये बताओ कि जिस गरंथ से हम बताएंगे वो गरंथ आपको मानने है कि नहीं कि अब बेकित शक में किसी ने गरंथों की सूची बनाई उसमें 53 गरंथों के नाम थे जिनको उन्होंने अमानने कर दिया ये गरंथ हम मानने नहीं करेंगा और उनमें अधिकतर गरंथ आसे जिन में पंचामरेद अधिक्का बरिण तो फिर वाई ऐसे ये मन पसंद विभाजन नहीं चलता जिन शासने हैं वसुननन्दी श्रावकाचार गरंथ उसमें लिखा हैं कि चर्णो का प्रक्षालन करके पादो दयं पवित्तम सिरम्मिक आदून अच्चनम कुझ्जा क्या लिखा हैं कि पवित्र पादो दक को छरणों के उस उदकको सिरम्मिक आदून ai शिर्में लगा कर अच्चनम कुझ्जा कि अर्चना करो, क्या मतलब हुआ? कि पहले पाद प्रक्षालन करो, फिर उस पवित्र गंदोधको, पवित्र गंदोधको, शब्द पर ध्यान देना, जैसे नीद में मक निकाला, पवित्र गंदोधको सेरम निका दो, सिर पर लगाना, और फिर अचनम कुझ जार। कर अरचना करना कि विदी में कटोथी करने से न के पुंडे में हुआ क्योंकि ये दान जो है पात्रदान सुपात्रदान करने करने पर ही अपना फल प्रदान करने वाला दान है have written The उलम कि हो रहा है और आधे लोग चौके में वेस्त है कुछ दूसरे काम में अरे भाई ठीक है चौके को खाली नहीं छोड़ना यह उचित है लेकिन पढ़गहां देखो तो सही आप कम से कम अनुमोधना से तो कर लो तो वो भी क्रिया मानी जाएगी अगर आप मन वचन काय से नहीं कर पा रहे हैं तो मन से तो करो आप कोगे कि नहीं हमारी अनुमोधना अभी हम दूसरे काम में लगे हैं ऐसे नहीं है आप वहां मन लगा करके कितना समय लेगा बहुत ज्यादा समय लगता है क्या तो इसमें सम्मिलित हो जाओ पढ़गान के बाद उच्छासन है अब जोके में कितने लोग बोलते हैं कि कि गुरुवर उच्छासन पर विराजमान होई है कुछ लोग को तो यादी नहीं रहता कि ऐसा भी बोलना पड़ता है वो अंदर जाकर कि तुरंत हाथ वाद दो करके कुछ और तैयारियों में मगन हो जाते हैं और खड़े हुए हैं गुरु महाराज और उनको प्रतिक्ष करनी पड़ रही है कि अब कौन बोल रहा है देखें तो सही इतने छे लोग हैं अभी तक एक ने भी कुछ नहीं बोला है तो यह यह कोई विधी है क्या और एक बोलेगा तो क्या बाकी सबको नवपचार विधी का पुंडने लगें कैसे लग सकता है कि जो खाएगा उसी का चाह्या पेट भरेगा ना देखने से थोड़ी पेट भरता है तो उच्छासन ग्रहन कीजिए अत्वा उच्छासन पर विराजमान होई है आधर के शब्द ग्रहन करना एक निवेदन हो गया और विराजमान हो यह यह एक विनय हो बाशा बाशा में फर्ट पढ़ता है उच ुच्छासन assim पर प्रिपोजीशन लगाई है उच्छासन पर विराजमान मुई गोदे This time है दूज कहते हैं फिर अर्चना करते हैं अर्चना के बाद प्रणाम कर यह भी ल्ग गेन्ति मेंच्यज आधी अर्चना के वाद में प्रणाम करते हैं पांच्वा स्थान प्रणाम का है चौधा स्थान अर्चना का है कि तीसरा स्थान पाद प्रक्षालन का है दूसरा स्थान उच्छासन का है पहला स्थान प्रतिक ग्रहन का है बीजिए क्रिमा फिर नंद्ट की चार हैं ऊब वं pussy अ मन शुद्धि वचश शुद्धि काय शुद्धि और शेल शुद्धि शास्तर में शुद्धि लिखे पर अहारज में रूपां तरीत हो गया है कि सएल शबदों के अपिक्षा जो दातार है उसकी पूरी शारेरिक शुद्धी आदि सब एष्णा शुद्धी में सम्मेलित होती है और भोजन की भी सारी शुद्धी उसके अंतर हम आपको जो आहार दे रहे हैं वो आगम के अनुकूल है ये उसका विप्रायोगा इसमें 14 मल नहीं है इसमें और भी अनेक प्रकार के जो दोश बताया है भोजन संबंदी वो दोश नहीं है ऐसा भोजन हम आपको दे रहे हैं तो वो हमारी एष्णा शुद्धी है और हमने शुद्धता पुर्वग बनाया हुआ है अमने शुद्धवस्त्र विधारन किया है शारीक शुद्धी नौ द्वारों को और ये धर्मानुष्ठान के लिए मात्री वर्ग के लिए जानकारी की बात है और पुरुश्वर्ग भी जो पहले राजा महाराजा राजकुमार बड़े-बड़े बाल रखते थे बड़े केश वालों के लिए एक महत्त्व की जानकारी है उपासकाद्यन गरंत में सौमदेव सूरी आचायरी माराज में लिखा है कि ये जो जिनेंद्र भगवान का अभिशेक होता है पूजा होती है उसके लिए स्नान के पाँच भेद है और पाँच भेद में से जो शिरस्नान और ग्रीवा स्नान है अगर आपने शिर स्नान किया है तो आप अभिशेक कर सकते हैं और पूजा कर सकते हैं और सादू को आहरदान दे सकते हैं अगर आपने ग्रीवा से अथाद गर्दन से स्नान किया है तो भी आप अभिशेक कर सकते हैं पूजा कर सकते हैं और आहारदान दे सकते हैं लेकं उसके बाद के जो तीन स्नान आएं वो नहीं चलते कि भो स्नान स्नान के अंतर गत्यों गिने जाते हैं लेकिन उन स्नानों के साथ आप ये क्रिया नहीं कर सकते कि यशिस्तिलक चंपू में ये वरिनना तो फिर एक प्रश्न आता देखो आज तर्क का जमाना है कि बार बार जरा जरा से में प्रश्न उड़ते हैं अरे महराज स्नान नहीं करते हैं तो हमें स्नान करना जरूर है क्या अरे भाई स्नान के तीन भेदे वैसे देखो तो फिर जलस्नान के पांच भेदे शिरस्नान कंड़स्नान फिर और भी नीचे वाले स्नान भी होते हैं तो मूल में स्नान के जो तीन भेदे वो है व्रतस्नान मंत्रस्नान और जलस्नान तो जो गुरू जन है वो व्रत और मंत्रस्नान से पवित्र हैं तो आप कोगे कि हम नहीं हो सकते क्या लेलो हो जाओगे दिक्षा लेलो अब भी हो जाओगे उसमें कॉंसे बड़ी बार है जैनुन जैतुशासनुन